तो रोहतक के प्रसिद्ध व्यक्ति देख लेते हैं बेटा। प्रसिद्ध व्यक्तित्व में पहला नाम और बहुत शानदार नाम जो है वो है छोटू राम, सर छोटू राम का। तो सर छोटू राम से क्या क्या क्वेश्चन आते हैं, वो पहला ही क्वेश्चन क्या है, इनका जन्म कब हुआ? तो इनका जन्म जो हुआ था वो 24 नवंबर 1881 को हुआ था गड्डी सापला गाँव के अंदर। और गड्डी सापला गाँव के अंदर इनका पुराना नाम या इनका बचपन का नाम था रीछपाल, और इन्होंने कभी भी अपना सरनेम अपने नाम के आगे पीछे नहीं लगाया। क्वेश्चन आता है। तो इनका जन्म है 24 नवंबर 1881, हुआ कहां? गड्डी सापला। और इनके बचपन का नाम क्या था? रीछपाल नाम था। इनको बेटा किसानों का मसीहा कहा जाता है, इन्हीं को भाखड़ा डैम का जन्मदाता भी कहा जाता है। तो किसानों का मसीहा कहा जाता है इनको। किसानों के उत्थान के लिए इन्होंने बहुत बड़े बड़े काम किए हैं, याद रखना, ध्यान रखना। इन्होंने, इनका एक प्रसिद्ध कथन है जो किसानों के लिए इन्होंने बोला था कि भोले किसान एक दो काम करना सीख ले, एक तो बोलना सीख ले और एक दुश्मन पहचानना सीख ले। तो ये इन्हीं का कथन है। इनके अखबार देखेंगे तो हिंदुस्तान अखबार 1907 में इंग्लिश में निकाला। जाट गजट अखबार किसका है? तो आंसर आएगा 1915 में निकाला गया जाट गजट अखबार सर छोटू राम ने निकाला था, उर्दू भाषा में हुआ करता था, याद रखेंगे। पेशे से सर छोटू राम वकील थे। इन्होंने वकील या वकालत की जो पढ़ाई है वो बेटा आगरा विश्वविद्यालय से की थी 1911 के आसपास। उसके बाद वकील थे और इन्होंने जाट हाई स्कूल रोहतक की स्थापना की 1913 में। तो जाट 1913 में जाट हाई स्कूल की स्थापना किसने की है? आंसर आएगा सर छोटू राम ने। इनकी बेटा दो पार्टियाँ भी थी, एक तो यूनिस्ट पार्टी 1923 में और जमींदारा लीग 1924 में। आपसे पूछेगा यूनिस्ट पार्टी की स्थापना या सह संस्थापक कौन रहे हैं? वो सर छोटू राम 1923। जमींदारा लीग किसने स्थापित की? 1924 छोटू राम ने। इनकी उपाधि देखेंगे, उपाधि उन्नीस सौ सत्ताईस में राय बहादुर की उपाधि इनको दी गई, सर की उपाधि उन्नीस सौ सैंतीस में इनको दी गई। देखो दो दो दस दस का फर्क है, याद कर लेना। रहबर ए आजम 1942 में पूछा गया क्वेश्चन है, रहबर ए आजम किसे कहा जाता है? तो रहबर ए आजम सर छोटू राम को ही कहा जाता है, याद रखेंगे। भाखड़ा डैम के जन्मदाता मैं पहले ही बता चुका हूं, याद रखना। 1945 में इनकी मृत्यु हो गई, लाहौर में इनकी मृत्यु हुई थी, लेकिन इनका अंतिम संस्कार रोहतक के गौ करण तालाब पर चंदन की लकड़ियों से किया गया था। बड़ी भीड़ जुड़ी उस दिन। और गड्डी सापला में 2018-19 में चौसठ फीट की मूर्ति का अनावरण किया था सर मोदी जी ने, याद रखेंगे। तो याद रखना सर छोटू राम, इतना याद रखना। उसके बाद देखो भूपेंद्र हुड्डा। भूपेंद्र हुड्डा को कौन नहीं जानता, लगातार सबसे ज्यादा कार्यकाल रखने वाले हरियाणा के सीएम कौन है? तो भूपेंद्र सिंह हुड्डा है। सांगी खड़वाली में इनका जन्म हुआ था 15 सितंबर उन्नीस 15 सितंबर उन्नीस हरियाणा के ऐसे सीएम है जो आजाद भारत में जन्मे थे। तो हरियाणा के पहले सीएम जो आजाद भारत में जन्मे थे, आंसर आएगा भूपेंद्र सिंह हुड्डा। दूसरे कौन है जो आजाद भारत में जिन्होंने जन्म लिया, तो आपके खट्टर जी हैं। और तीसरे अब कौन बन गए हैं? नायब सिंह सैनी तीसरे ऐसे सीएम है हरियाणा के जिन्होंने आजाद भारत में जन्म लिया था। उसके बाद इंपोर्टेंट नाम नेकी राम शर्मा। नेकी राम शर्मा को हरियाणा का प्रथम स्वतंत्रता सेनानी कहा जाता है। नेकी राम शर्मा को ही हरियाणा केसरी के नाम से भी जानते हैं। तो हरियाणा केसरी किसे कहते हैं? नेकी राम शर्मा को। और हरियाणा के प्रथम स्वतंत्रता सेनानी के रूप में भी नेकी राम शर्मा को ही जाना जाता है। इनका याद रखना, जन्म कलिंगा गांव में हुआ था अठारह में, और इन्होंने जो सदस्यता स्वराज संघ की सदस्य बने ये 1916 1916 आप सबको पता है कि होम रूल लीग भारत में थी, और 1930 में इन्होंने संदेश पत्रिका या संदेश पत्र चलाया था। इंपॉर्टेंट है, संदेश कौन देता है? नेकी देती है ना, नेकी के संदेश देते हैं नेकी राम शर्मा। तो संदेश पत्र किसका पत्र है? नेकी राम शर्मा का पत्र है। 1956 में इनकी मृत्यु हो जाती है, याद रखेंगे, ध्यान रखेंगे। ये प्रथम स्वतंत्रता सेनानी भी थे। उसके बाद देखो कामरेड लक्ष्मण दास, बदलू राम और सुल्तान सिंह अंग्रेजी सेना में सैनिक थे और इनको विक्टोरिया क्रॉस मिल चुका है, याद रखेंगे। ये जो आपके जो दूसरा विश्व युद्ध हुआ उसमें जो ये सैनिक थे, इन तीनों का नाम याद रखना, पेपर में पूछे जा चुके हैं कि किस जिले से संबंधित हैं तीनों व्यक्ति। उसके बाद तीन खिलाड़ी याद रखने हैं, साक्षी मलिक, अमित पंघाल और सुमित मलिक। आपको याद रखना है, साक्षी मलिक कुश्ती लड़ती हैं, अमित पंघाल बॉक्सर हैं और सुमित मलिक आपके क्या हैं, ये कुश्ती लड़ते हैं। उसके बाद साक्षी मलिक का जन्म 3 सितंबर उन्नीस सौ बानवे, इंपॉर्टेंट है, पूछा जा चुका है। 2016 में जो रियो के अंदर ओलंपिक हुए थे उनमें कांस्य जीता था और ये पहली महिला हरियाणा से जिन्होंने कोई ओलंपिक में पदक जीता था। तो हरियाणा की पहली महिला जिसने पहला पदक जीता ओलंपिक में, साक्षी मलिक कुश्ती से संबंधित हैं। अमित पंघाल 16 अक्टूबर उन्नीस सौ पचानवे को मायना गांव में इनका जन्म हुआ, बॉक्सर हैं। और सुमित मलिक जिनका जन्म उन्नीस सौ तिरानवे 9 जनवरी को हुआ, बेटा 2018 में ऑस्ट्रेलिया में होने वाले राष्ट्रीय मंडल खेलों में इन्होंने रजत जीता, सॉरी गोल्ड जीता है। और 2017 के अंदर एशियन कुश्ती चैंपियनशिप में इन्होंने रजत जीता है, याद रख लेंगे, ध्यान रख लेंगे। उसके बाद एक लास्ट क्वेश्चन है कि रोहतक के अंदर पूरे भारत हरियाणा की 1888 के अंदर रोहतक में सार्वजनिक सभा हुई थी कांग्रेस की, जो पहली सार्वजनिक सभा थी कांग्रेस की। याद रख लेंगे, ध्यान रखेंगे। इस क्लास में मैंने आपको रोहतक के बारे में बताया, बड़े बड़े नाम, बड़े बड़े काम रोहतक में हुए हैं, आप सबको पता है। मैंने बड़े उत्साह से और बड़े मजे से इस क्लास को पढ़ाया है, एंजॉय करके इस क्लास को पढ़ाया है। बहुत अच्छा एक जिला हरियाणा का रोहतक है, तो रोहतक वाले इसको अगर देख रहे हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर कर दें। जय हिंद, जय भारत, जय हरियाणा। मिलते हैं किसी अन्य क्लास में। नमस्कार।